नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए अन्बोक्सिंग वीडियो में आज मैं देख सकते हैं एक नोकिया का फोन लाया हूं आप सोज़रेंगों कि नोकिया का फोन इतना पुराना जमाना का फोन क्यों लाया लेकिन इसमें एक स्पेशल चीज है यह आपका 4G फो दिया हुआ है HD call over 4G network मतलब 4G networks में भी यह काम करेगा ओपेरा मीनी ब्राउजर भी दिया हुआ है इंटरनेट के लिए ठीक है रेयर कैमरा भी दिया हुआ है 0.3 मेगापिक्सल का इसमें आपको कैमरा दिया हुआ है 2.4 इंच का आपको देख सकते हैं डिस्पले दिया हुआ और इसमें देख सकते हैं wireless FM दिया हुआ है ठीक है चले आज इसी के unboxing करते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसा इसका design है और इसका features है और क्या इसका price है तो चले इसको unboxing कर देते हैं यह देख सकते मैंने इसको box को यहां से खोल लिया है देख सकते हैं खोलते ही देख सकते हैं फोन को रखते हैं पहले साइड में ठीक है अब पहले इसमें देख सकते हैं इसमें आपको दिया हुआ है एक चार्जिंग के लिए USB पोर्ट चार्जर दिया हुआ है ठीक है और यहां पर आपको दिया हुआ है बैटरी यहां पर आपको दिया हुआ है ठीक है यहां पर आपको लगा सकते हैं अपना धी्ट्फून जैक के लिए लगा सकते हैं तो ऑपको दिखाते हैं श्टार्ट कर रखाते हैं यहां यहां देखके दो सिम लगा सकते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं साइड में तो यहां पर अपना मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं तो चलिए इसको एक बार स्टार्ट करते हैं उसको आपको दिखाते हैं कि यह कैसे प्रोफॉर्मेंस है इसका यहाँ पर आपको camera भुए दिया हुआ है तो हमको camera को दिखाते हैं वाउ camera quality बहुत मस्ट है देख सकते हैं camera quality भी आपको बहुत ही मस्ट लगने वाला ठीक है और इसमें देख सकते हैं यहाँ पर आपको gallery दिया हुआ है ठीक है मैंने जो फोटो घीचा था वो देख सकते हैं फोटो लिया था वह आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं और क्या का फीचर दिया हुआ यहां पर रेडियो दिया हुआ है यहां पर गेम दिया हुआ है देख सकते हैं हमारा स्ने तुछ है यहां पे देख सकते है फाइल मैंनेजर दिए हुआ है यहां पे sweet recording भी इसमें कर सकते हैं तेकly यहांप को torchlight dillar obviously बहुत ही Active आप इसमें whatsapp वगेरह नहीं चला सकते हैं कि इसमें WhatsApp संही संथolome नहीं लगड़ा कि दिया होगा वर वा Bundes इसको जियो सिम लगाने के लिए यूज कर सकते हैं अगर आपका बड़ा फोन खड़ाब हो चुका है या आप कुछ दिन बाद लेना चाहते है तो आपका जियो फोन इसमें इसली काम करेगा ठीक है ओवरल बात करें इसकी प्राइस की तो प्राइस सुरह सा हाई है इसका ठीक यह आप नए के लिए बोले तो नोकिया बेश्ट है ठीक है फोर्जी सिम आपका स्टार्ट रखने के लिए ठीक है ओवरल बात करें फोन की तो फोन मुझे बहुत ही अच्छा लगा फोर्जी सिम है जियो सिम यूज होगा तो इसके लिए और प्लस पॉइंट है इसके बता हैं किसी अगले नए वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए